Hey guys good morning जय Jagannath welcome back to my channel subh sasthi to all of you और देखो, अभी ऑलमोस्ट दस बज गया होगा, सुबह मैं गई थी जिम उसके बाद आके घर का सारा काम कर लिया। अभी नहाने के बाद, पूजा करने के बाद यहाँ पे मैं आई हूँ। यहाँ पे एक मैंने पोई साग का पेड़ लगाया था तो इसके थोड़े से मैं पत्ते तोड़ने आई हूँ, क्योंकि घांटो बनाऊँगी और पोई साग मेरे पास ख़त्म हो गया था जितना भी था। तो बस यहाँ से तोड़ने के लिए आई हूँ आज। तो यहाँ से बस थोड़ा सा चाहिए, जैसे उस दिन बनाया था ना घांटो, बिल्कुल वैसे ही बनाऊँगी, बट आज कम क्वांटिटी में बना रही हूँ क्योंकि पंकज आज नहीं खाएंगे। तो देखो थोड़ा सा ही काटा है मैंने, गोलू और मैं हम दोनों ही खाएंगे आज। और ये देखो चना है, चना भी दो तीन मुट्ठी में इसमें डाल दूंगी। और ऊपर से भी मुझे घाटो जब बन जाने के बाद ना मुझे कच्चा चना भी उसके ऊपर डाल के खाना अच्छा लगता है। तो बस ये आज का लंच है, राइस एंड घाटो दाल।
सो, अभी देखो साढ़े चार बजने वाला है और गोलू को खाना खिला के मैंने सुला दिया था, उसके साथ साथ मैं भी सो गई थी। तो मैं उठी हूँ, देखो इधर देखो अंधेरा होने वाला है। बाकी जगहों पे जैसे एक घंटे बाद होगा ना, लेकिन गुवाहाटी में एक घंटा जल्दी होता है। यहाँ पे अंधेरा भी जल्दी होता है, सुबह भी यहाँ पे जल्दी होता है, तो इसलिए अंधेरा होने वाला है ऑलमोस्ट। देखो अंधेरा अंधेरा दिख रहा है ना, बाहर जाऊँगी तो दिखा दूँगी आपको, अंधेरा हो जाएगा अभी। हाँ, पाँच बजे तक पूरा अंधेरा हो जाता है, मतलब पाँच बजे, पाँच बजे के थोड़ा बाद पूरा अंधेरा हो जाता है। तो बस गोलू को जाऊंगी छोड़ने के लिए ट्यूशन, उसका ट्यूशन है आज। और उसके बाद ट्यूशन से आने के बाद थोड़ा सा जाना है मार्केटिंग करने के लिए, गोलू का ही ड्रेस लेना है और छोटा मोटा ज्वेलरी जो भी गोलू को पहनना है, सो चाहे ब्रेसलेट स्टोन वाला जैसे आता है ना सब ऐसे गणेश गुड़ी में बहुत सारा मिलता है, तो वहाँ से ले ले लूँगी। जो ऑक्सीडाइज ज्वेलरीज वगैरह होता है ना, मतलब ज्वेलरी मतलब कान का या ये नहीं, वही हाथ का ब्रेसलेट्स वगैरह जो ये जो भी है लाऊंगी, दिखा दूंगी आपको, पहन जब पहनेगी गोलू तब दिखा दूंगी, ठीक है। तो बस वही सब लाने के लिए जाना है। गोलू का न्यू ड्रेस आएगा वो भी लाने जाना है। और पूजा हम लोग कहाँ करेंगे देखो आज, अरे मेरे बोलना भूल गया, हाँ subh sasthi सबको हैप्पी durga puja आज से स्टार्ट हो रहा है ना। तो गोलू हम लोग पूजा करेंगे, हम लोग का सोसाइटी के पीछे ही है पूजा, वहाँ पे जहाँ वहाँ पे पूजा होगा तो वहाँ पे ही हम लोगों ने पूजा चंदा वगैरह जो भी है दिया है, तो वहीं पे ही हम लोग पूजा करेंगे और प्रसाद भी वहीं पे खाएंगे, खिचड़ी प्रसाद बनेगा तो तीन दिन तक वहीं पे खाना है। तो बस है। और पंकज का दुर्गाष्टमी के दिन इस बार शायद संडे पड़ रहा है ना क्या है, तो जो भी है, बट हाँ छुट्टी है हाँ हम लोगों का। अरे मच्छर, अष्टमी के दिन नहीं तो पंकज लोगों का छुट्टी नहीं होता है अष्टमी के दिन, उन लोगों का नवमी और दसवीं दशहरा के दिन और नवमी और दशहरा के दिन दो दिन छुट्टी होता है, बट इस बार संडे है शायद, तो ठीक है। हाँ चलो मैं गोलू को पहले उठाती हूँ, नहीं तो लेट हो जाएगा। गोलू को उठाऊंगी, ट्यूशन छोड़ के आती हूँ, फिर मार्केट जाएंगे तो थोड़ा बहुत क्लिप्स में दिखा दूंगी, क्योंकि ज़्यादा नहीं दिखा पाऊंगी क्योंकि बहुत भीड़ होगा, मुझे ये पता है, ठीक है। तो चलो गोलू को पहले छोड़ के आती हूँ ट्यूशन।
समोसा खाएँगे हम तो समोसा खाएँगे।
गोलू को खाना था समोसा तो हम लोग का सोसाइटी के नीचे ही मिलता है ठेला वगैरह में तो वहाँ से उसको समोसा खिलाया, फिर ट्यूशन छोड़ के आई और अभी देखो अभी पाँच बजा है, अभी बिल्कुल शाम होने वाला है, दस पंद्रह मिनट के बाद ही अंधेरा हो जाएगा।
One hour later.
Pankaj office से आने के बाद फिर हम लोग थोड़ा सा मार्केटिंग करने के लिए निकले यहाँ पे। गोलू आ गई थी ट्यूशन से और रेडी होके हम सब लोग निकले मार्केटिंग करने के लिए। गोलू देखो यहाँ पे अपने डॉल को उसने अपना एक फ्रॉक पहना दिया है, अच्छा नहीं दिख रहा है बट फिर भी वो उसने पहना दिया है। यहाँ पे बज रहे हैं सात बज चुके हैं। तो हम लोग गए थे ना, बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक था। गोलू देखो हर जगह पे अपना खिलौना डाल के रखी है। देखो अभी जैसे ही छुट्टी होता है स्कूल ना, वैसे ही वो हर जगह पे अपना खिलौना फैलाती है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ऑलमोस्ट हर जगह पे पाँच दस मिनट हम लोगों को रुकना पड़ रहा था, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। और सब लोग क्योंकि मार्केटिंग कर रहे हैं तो मार्केट भी बहुत ही ज़्यादा भीड़ था, तो हम लोग किसी मॉल वॉल में नहीं गए और हम लोग बाइक में भी निकले थे क्योंकि पार्किंग का ना गुवाहाटी में बहुत ज़्यादा ही इशू है। और ये है बिल्कुल गणेश मंदिर, देखो ये रहा गणेश मंदिर और इसी के अपोजिट में यहाँ पे पूजा पंडाल लगता है, हर साल लगता है। यहाँ पे गणेश पूजा भी होती है, durga puja भी होती है, सब पूजा होती है। तो हम लोग यहाँ पे कहीं और नहीं जा पाने से यहाँ पे आ जाते हैं, मतलब अगर पंकज ना हो तो फिर हम लोग यहाँ पे ज़रूर आ जाते हैं। किसी भी पूजा के टाइम पे अगर वो टूर पे हो तो हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं गोलू और में। तो ये देखो अभी षष्ठी है आज, इसीलिए यहाँ पे घोटो लेके जाया जा रहा है, पूजा है तो बहुत सारा आज घोटो मतलब लेके जा रहे थे, इसे देखा। फिर घर में आके थोड़ा देर के बाद ही, क्योंकि आज लंच में बहुत कुछ मैंने नहीं बनाया था, गोलू ने उसको कहा, मतलब उसको इतना पसंद नहीं आया, तो मैंने प्रॉपर ओडिया थाली जैसे हम लोगों का राइस दाल सब्जी दो तीन ऐसे मैंने बनाया। तो देखो भिंडी फ्राई कर लिया था और जो लॉन्ग बीन्स है ना वो आलू फ्राई कर लिया था, मिक्सचर दे दिया था और ये अचार मेला से मैं लेके आई थी। तो आज डिनर में बस इतना सब कुछ मैंने बना दिया था।